हेलो गाइस, चलिए आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इंटरेस्ट ऑन लोन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन। तो चलिए टी एस ग्रेवाल की इस बुक से 2021 वाले एडिशन से हम देखते हैं कुछ क्वेश्चंस लोन से रिलेटेड, इंटरेस्ट ऑन लोन से related. X and Y are partner sharing profit and losses in the ratio of 2 ratio 3 with capital. Capital कितनी है जी इनकी? 2 लाख है किसकी? एक्स की, और वाई की है जी कितनी? 3 लाख। ऑन फर्स्ट अक्टूबर 2020, 1 अक्टूबर 2020 में एक्स और वाई ने लोन दिया है जी, 80,000 दिया एक्स ने, वाई ने दिया 40,000 respectively to the firm. Firm को दिया इन्होंने लोन। शो करना है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट एंड या losses for the year ended 31 March 2021 in each of the following alternative cases. देखिए हमारे पास चार केस हैं। केस वन, केस वन में कहता है if the profit before interest for the year ended कितना दिया हुआ है जी? 21,000। दूसरे केस में कहता है 3,000 प्रॉफिट है। चौथे केस, तीसरे केस में कहता है कि जो प्रॉफिट है वो 5,000 और फोर्थ केस में कहता है प्रॉफिट हमारा 1,400 ही है। तो चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं। देखिए हमने यहाँ पर इस क्वेश्चन को लिख लिया। एक्स ने लोन दिया था 80,000, वाई ने लोन दिया था 40,000। कब दिया था ये लोन इन लोगों ने? ये लोन इन लोगों ने दिया था फर्स्ट अक्टूबर 2020 में, और ईयर एंड हमारा होता है थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 को। तीन, सॉरी, चार केस है हमारे पास। पहले में प्रॉफिट है 21, दूसरे में 3, तीसरे में 5 और फोर्थ केस में लॉस है कितने का? 1400 का। देखिए हमें ये तो मालूम ही है कि हमें इंटरेस्ट ऑन लोन देना ही देना है, इसमें कहीं कुछ लिखा नहीं है कितना देना है। तब हमारा एक्ट क्या कहता है, हमें इंटरेस्ट ऑन लोन देना है एट द रेट 6%। चलिए पहले निकाल लेते हैं एक्स का। एक्स ने लोन दिया था 80,000, इसके ऊपर 6% इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा। अब क्योंकि लोन दिया गया था फर्स्ट अक्टूबर को, मार्च में ईयर एंड हो रहा है, तो 6 मंथ का कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो ये आ गया जी एट सिक्स फोर्टी एट, ये आ गया 2400। ऐसे ही वाई का भी इंटरेस्ट ऑन लोन कैलकुलेट कर लेते हैं। 40,000 का 6% इसको भी मिलेगा, सिक्स बाई ट्वेल्व इसका भी होगा, तो ये इंटरेस्ट आया जी 1200। अब हमारे पास कितने केस हैं? चार केस हैं। तो फर्स्ट केस में हमारे पास जो प्रॉफिट है वो कितना है जी? वो है 21,000। देखते हैं केस फर्स्ट हम पहले करते हैं। हमारे पास नेट प्रॉफिट है जी इस बार कितना? नेट प्रॉफिट है जी 21,000। ओके, अब इसमें से लेस करना पड़ेगा इंटरेस्ट ऑन लोन।
एक्स का भी और वाई का भी। एक्स का आया था टू फोर डबल ओ और वाई का आया one two double O. Total interest हमें दिखाई दिया कितना है, थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। तो जी डिविजिबल प्रॉफिट, क्योंकि और कोई खर्चा हमें देना नहीं है, तो डिविजिबल प्रॉफिट हमारे पास हो गया घटाने के बाद अठारह तीन इक्कीस, सेवनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड का हमारे पास डिविजिबल प्रॉफिट हो गया। अगर हम इसी को, इसी को केस टू में देखें, ये हमारा हो गया केस वन की आइटम्स। अब केस टू यहीं पर बना लेते हैं। केस टू में भी हमें प्रॉफिट दिया हुआ है, प्रॉफिट कितना दिया हुआ है, थ्री थाउजेंड दिया हुआ है। और इसमें देखिए इंटरेस्ट ऑन लोन, इसमें भी हमें कितना देना है, थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। ओहो, यहाँ पर तो हमें क्या हो गया, डिविजिबल लॉस, वो कितने का हुआ है जी, सिक्स हंड्रेड का। ऐसे ही अगर हम चलें केस नंबर थ्री में, तो केस नंबर थ्री में क्या था जी, प्रॉफिट था कितने का, फाइव थाउजेंड का, और यहाँ पर हमें ये देना इंटरेस्ट ऑन लोन, तो इस बार हमारे को मिला डिविजिबल प्रॉफिट, ये कितना है जी, ये है जी fourteen hundred. Last case, case number fourth जो हम देख रहे थे उसमें तो क्या दिया हुआ था, उसमें तो हमें लॉस ही दिया हुआ था। लॉस कितना लॉस दिया हुआ था जी, फोर्टीन हंड्रेड का, और हमें ये इंटरेस्ट ऑन लोन भी देना है, क्योंकि इंटरेस्ट ऑन लोन तो चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है, ये तो आपको देना ही पड़ेगा चाहे कुछ भी हो जाए। ओके, तो हमें डिविजिबल लॉस हुआ, कितने का हुआ जी टोटल, फाइव थाउजेंड का। अब इन डिफरेंट केसेस में किसी में हमें प्रॉफिट हो रहा है तो किसी में हमें लॉस हो रहा है। हमने देखा था, क्वेश्चन पढ़ा था, क्वेश्चन में क्या था, क्वेश्चन में पार्टनर्स का रेशो हमें गिवन था। क्या रेशो गिवन था, टू रेशो थ्री। पार्टनर का जो प्रॉफिट या लॉस बांटने का रेशो था, पार्टनर का रेशो प्रॉफिट बांटने का दिया हुआ था एक्स और वाई का टू रेशो थ्री। तो अब हम क्या करेंगे, इसी टू रेशो थ्री में अपने इस डिविजिबल प्रॉफिट को डिवाइड कर लेंगे हर केस में। ठीक है जी, तो चलिए कर लेते हैं इसको डिवाइड। फर्स्ट केस में एक्स का प्रॉफिट देखते हैं, एक्स का प्रॉफिट और वाई का प्रॉफिट। देखिए प्रॉफिट तो आपको बांटना आता होगा, नहीं आता तो समझ लीजिए। एक्स और वाई दोनों का रेशो दिया हुआ है टू रेशो थ्री, इसका मतलब जो भी प्रॉफिट होगा उसमें एक्स का शेयर होगा दो, देखो दो और तीन पाँच, टोटल अगर पाँच हिस्सा होगा तो उसमें से दूसरा हिस्सा मिलेगा एक्स को। इसका मतलब एक्स का शेयर है टू बाई फाइव और वाई का क्या होगा थ्री बाई फाइव। तो चलिए अब डिवाइड तो हमें आता ही होगा करना। 17,400 का टू बाई फाइव देंगे एक्स को और वाई को देंगे इसका थ्री बाई फाइव। ऐसे ही जब लॉस होगा तो लॉस को भी डिवाइड करेंगे टू रेशो थ्री में। ये तो 600 तो बड़ा आसान है, टू बाई फाइव कर दो इसका, बारह पंजे साठ, बारह दूनी चौबीस, टू हंड्रेड फोर्टी इसका लॉस आ जाएगा और इसका आ जाएगा जी 360। ये तो आसान है, इसको भी देख लेते हैं। ये तो प्रॉफिट है, ये भी डिवाइड करना ज़्यादा आसान होगा। टू रेशो फाइव में डिवाइड कर देते हैं, फाइव से इसको डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा अट्ठाईस दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी दूनी पाँच सौ साठ, इसको पाँच सौ साठ मिला और दूसरे का आ जाएगा जी अट्ठाईस तिया चौरासी, आठ सौ चालीस इसका आ जाएगा। ये भी आसान है, इसमें 2000 का इसको लॉस होगा और 3000 का इसको लॉस होगा, ये डिवाइड हो गया। ऐसे ही 17,400 को अगर हम डिवाइड करेंगे टू रेशो थ्री में तो हमारा एक्स और वाई का प्रॉफिट आ जाएगा। एक्स का आएगा 6,960 प्रॉफिट और ऐसे ही वाई का आ जाएगा 10,440। तो ये हमारा क्वेश्चन हो गया टी एस ग्रेवाल का सेकंड चैप्टर का 2021 एडिशन का क्वेश्चन नंबर 8। चलिए अब एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। Nirmal and Pawan are partner sharing profit in the ratio of three ratio two. तीन दो में ये प्रॉफिट शेयर करते हैं, मतलब निर्मल का प्रॉफिट है थ्री बाई फाइव और पवन का प्रॉफिट है two by five. The firm had given loan, देखिए फर्म ने लोन दिया किसको, पवन को, 5 लाख रुपए का। कब दिया, फर्स्ट अप्रैल 2020 को। इंटरेस्ट उसके ऊपर फर्म चार्ज करती है 10%। फिर फर्म ने भी लोन लिया है 2 लाख रुपया, किससे लिया है, निर्मल से। वो कब लिया है, फर्स्ट अक्टूबर को 2020 में। इस पर रेट मेंशन नहीं है, तो हमें मालूम है जब रेट मेंशन नहीं है, फर्म ने लोन लिया है तो फर्म कितना इंटरेस्ट पे करेगी, एट the rate 6%। और क्योंकि अक्टूबर में लिया है तो 6 महीने का हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा। कहते हैं before giving effect to the above the firm incurred a loss, firm को लॉस हो रहा था ऑलरेडी, कितना, 10,000।
अब भाई लॉस हो या प्रॉफिट हो, इंटरेस्ट ऑन लोन तो चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है, ये तो आपको देना ही पड़ेगा। तो लॉस है टेन थाउजेंड का हमें ऑलरेडी। कहते हैं डिटरमाइन करो वो अमाउंट जो कि profit and loss appropriation account में जाना है, यानी आपको नेट प्रॉफिट निकालना है। तो देखिए नेट प्रॉफिट निकालना है तो हमें कुछ आइटम यहाँ पर गिवन है, हमने यहाँ पर ये लिख लिया है loan given to Pawan, Pawan को हमने लोन दिया हुआ है फाइव लाख का दस परसेंट पर, और लोन हमने निर्मल से लिया हुआ है, ये कितना लिया हुआ है टू लाख। अब इसकी रेट मेंशन नहीं है, लिया कब था ये, एक अक्टूबर को, तो हमें मालूम है एक्ट कहता है ten percent sorry six percent per annum देंगे, ओके। और साथ में हमें प्रॉफिट दिया हुआ है, प्रॉफिट की बजाय क्या है लॉस, इसलिए हमने ब्रैकेट में इसको शो कर दिया कि ये लॉस है। अब हमें क्या निकालना है, उसने हमें कहा कि आप डिटरमाइन करो कि कितना अमाउंट ट्रांसफर करना है to P and L appropriation account, मतलब कितना आपका नेट प्रॉफिट है वो आपको निकालना है। तो चलिए पहले हम यहाँ लिख लेते हैं प्रॉफिट या लॉस जो भी आपको गिवन है, तो वो हमने देखा, वो हमें गिवन था, कितना था जी, वो था टेन थाउजेंड का लॉस। फिर हमें एक इनकम हुई है ऐड, हम इंटरेस्ट लेंगे, फर्म ने लोन दिया हुआ था भाई, किसको लोन दिया हुआ था, पवन को, तो उससे तो ले लो interest, interest on loan to Pawan. हाँ जी, तो हमने पांच लाख का उसको लोन दिया था और वो स्टार्टिंग में ही दे दिया था, एक अप्रैल को ही, ट्वेंटी ट्वेंटी में ही दे दिया था ये हमने उसको, तो पूरे साल का लगेगा टेन परसेंट। तो चलिए जी, इससे हमें इनकम हो गई कितने की, पचास हजार की। ओहो, दस का लॉस था, पचास की इनकम, ये तो हमारे पास चालीस हजार का प्रॉफिट आ गया। अब हमारे को एक और, एक और इंटरेस्ट पे करना है, ये तो फर्म पे करेगी, इंटरेस्ट ऑन लोन ये फर्म ने लिया था, ठीक है जी, किससे लिया था, निर्मल से। चलिए जी, कितना इंटरेस्ट देना है उसको, दो लाख का, दो लाख का कितना परसेंट, रेट मेंशन नहीं है तो छह परसेंट, और डेट बताई हुई है अक्टूबर में लिया था तो सिक्स मंथ का। तो ये आ गया जी दो छिक बारह, बारह का आधा किया छः, तो इसका मतलब आपका जो नेट प्रॉफिट है which you have to transfer कहां पर, प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन में आपको जो ट्रांसफर करना है वो निकल करके आ गया। कितना, दस माइनस का है, पचास प्लस का चालीस हुआ, चालीस में से छह घटा दिया तो थर्टी फोर थाउजेंड, ये आपका आंसर आ गया।